नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क के खास कार्यक्रम vishwakhabram में आप सभी का स्वागत है। रूस-यूक्रेन युद्ध को चलते हुए 650 दिन होने वाले हैं। जाहिर है इतने लंबे समय तक यह दोनों देश सिर्फ अपने हथियारों के बलबूते तो युद्ध लड़ नहीं सकते। युद्ध लड़ते रहने के लिए सैन्य साजो सामान की तत्काल जरूरत होती है और खुद के उत्पादन से इसकी पूर्ति नहीं हो सकती, इसलिए अन्य देशों की मदद लेना स्वाभाविक सी बात है। देखा जाए तो रूस-यूक्रेन युद्ध में यह बात किसी से छिपी नहीं है कि Ukraine को America और NATO देश जमकर हथियार सप्लाई कर रहे हैं, तो दूसरी ओर रूस ने चीन, उत्तर कोरिया, ईरान और अन्य मददगार देशों से सैन्य साजो सामान की खरीद जारी रखी है। Ukraine को जिन हथियारों की सप्लाई हो रही है उनका प्रबंध America ही मुख्य रूप से करवा रहा है। America ही NATO देशों को तमाम तरह की युद्ध सामग्री Ukraine को देने के लिए मनाता है और America ही जरूरतमंद देशों से हथियार मंगवाकर Ukraine को भिजवा रहा है। देखा जाए तो रूस-यूक्रेन युद्ध ने मंदी के दौर से गुजर रहे वैश्विक हथियार उद्योग में नई जान डाल दी है। इस समय हालात यह हैं कि रूस और Ukraine को विभिन्न देश खुलकर भी हथियारों की सप्लाई कर रहे हैं और कुछ देश तटस्थ रहने का दावा करते हुए चुपके से इस आपदा में अपने लिए अवसर तलाश रहे हैं। ऐसा ही एक देश है पाकिस्तान, जो कि दुनिया को दिखाने के लिए रूस-यूक्रेन युद्ध में तटस्थ रुख अपनाने का दावा कर रहा है, लेकिन हकीकत यह है कि वह मौके का भरपूर लाभ उठा रहा है। बताया जा रहा है कि आर्थिक संकट से जूझ रहे पाकिस्तान ने रूस से जारी युद्ध में Ukraine को हथियारों की आपूर्ति करने के लिए पिछले साल दो निजी अमेरिकी कंपनियों के साथ हथियारों का सौदा करके 36 करोड़ 40 लाख अमेरिकी डॉलर कमाए हैं। बीबीसी उर्दू की खबर के अनुसार एक ब्रिटिश सैन्य मालवाहक विमान ने Ukraine को हथियारों की आपूर्ति करने के लिए रावलपिंडी में पाकिस्तान वायुसेना के नूर खान अड्डे से साइप्रस अक्रोटिरी में ब्रिटिश सैन्य अड्डे और फिर रोमानिया के लिए कुल 5 बार उड़ान भरी। हालांकि पाकिस्तान ने लगातार इस बात से इनकार किया है कि उसने रोमानिया के पड़ोसी देश Ukraine को हथियार मुहैया कराए हैं। बीबीसी की खबर में America की संघीय खरीद डेटा प्रणाली से मिले अनुबंध के विवरण का हवाला देते हुए दावा किया गया है कि पाकिस्तान ने 155 एमएम तोप के गोले की बिक्री के लिए ग्लोबल मिलिट्री और नॉर्थॉप ग्रुम्मन नामक अमेरिकी कंपनियों के साथ दो अनुबंधों पर हस्ताक्षर किए। खबर में कहा गया है कि Ukraine को हथियार उपलब्ध कराने के इन समझौतों पर 17 अगस्त 2022 को हस्ताक्षर किए गए थे और ये विशेष रूप से 155 एमएम तोप के गोले की खरीद से जुड़े थे। बीबीसी उर्दू ने अपने दावों के समर्थन में और सबूतों का हवाला देते हुए कहा है कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के आंकड़ों से यह भी पता चलता है कि वित्त वर्ष 2022-23 के दौरान देश के हथियारों के निर्यात में 3000% की वृद्धि हुई है। बीबीसी की खबर में कहा गया है कि पाकिस्तान ने 2021-22 में 1 करोड़ 30 लाख अमेरिकी डॉलर के हथियार निर्यात किए, जबकि 2022-23 में यह निर्यात 41 करोड़ 50 लाख अमेरिकी डॉलर तक पहुंच गया था।
बताया जाता है कि ये समझौते पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट यानी पीडीएम के शासनकाल के दौरान हुए थे। हम आपको याद दिला दें कि विभिन्न दलों के गठबंधन पीडीएम ने पिछले साल अप्रैल में अविश्वास मत के माध्यम से इमरान खान के नेतृत्व वाली सरकार गिरा दी थी। दूसरी ओर पाकिस्तान ने कहा है कि उसने यूक्रेन या रूस को हथियार मुहैया नहीं कराए हैं क्योंकि वह दोनों देशों के बीच संघर्ष में तटस्थ है। तीसरे देश के माध्यम से यूक्रेन को हथियारों की कथित बिक्री के बारे में पूछे गए सवाल पर साप्ताहिक प्रेस वार्ता में विदेश कार्यालय की प्रवक्ता मुमताज जहरा बलोच ने कहा कि मैं इस बात की पुष्टि करती हूं कि जैसा हमने अतीत में कहा है कि पाकिस्तान ने यूक्रेन या रूस को हथियार नहीं बेचे हैं क्योंकि हमने इस संघर्ष में तटस्थता की नीति अपनाई है। मुमताज जहरा बलोच ने कहा है कि पाकिस्तान यह पुष्टि करने की स्थिति में नहीं है कि संघर्ष में दोनों पक्षों द्वारा किन हथियारों का इस्तेमाल किया जा रहा है। बहरहाल पाकिस्तान भले यह बात बार बार दोहराए कि रूस यूक्रेन के बीच विवाद में उसने सख्त तटस्थता की नीति बनाए रखी है और दोनों देशों को इस युद्ध में कोई हथियार या गोला बारूद उपलब्ध नहीं कराया है, लेकिन कोई भी इस बात पर विश्वास नहीं करेगा। अतीत में भी कई ऐसे मौके आए हैं जब पाकिस्तान का दोहरा रवैया देखने को मिला है। इस समय तो पाकिस्तान अपने इतिहास के सबसे बड़े आर्थिक संकट से जूझ रहा है। ऐसे में वह कमाई का कोई मौका हाथ से जाने देगा और अपनी नीति या सिद्धांत पर अडिग रहेगा, ऐसी कल्पना भी नहीं की जा सकती।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएँ ताकि हर अपडेट आप तक पहुँच सके।